मैं आपको 1930 की दांडी यात्रा की याद दिलाना चाहता हूँ गांधी जी ने नमक सत्याग्र के दम पर अंग्रेजी शाषन की नीव हिला देने की बात कही थी उन्हांने ये भी कहा था कि जब साधन न्यायपूर्ण और सही होते हैं तो भगवान भी साथ देने के लिए उपस्तित हो जाते हैं साथियों एक छोटे से जत्ते को साथ लेकर मात्मा गांधी सावर मती आस्रम चे निकल पड़े थे एक एक दिन बित्ता गया और जो लोग जहां थे वो नमक सत्याग्रा से जुड़ते चले गए 24 दिन बात जब गांधी जी ने दान्डी में अपनी यात्रा पुरी की तो पुरे देश एक प्रकार चे पुरा देश उठकर के खड़ा हो गया था कश्मीर से कन्या कुमारी अटक से कटक पूरा हिंदुस्तान चेतन बंत हो चुका था उस मनोभाव को याद करना उस इच्छा शक्ति को याद करिए इसी ललक ने इसी एक जुटना ने भारत की आधादी की लड़ाई को सामुहिक्ता की शक्ति से भर दिया था परिवर्तन का वही भाव संकल्प में वही इच्छा शक्ति आज देश आप जैसे युवाओं से मांग रहा है 1930 से 1947 के बीच देश में जो जवार उठा जिस तरह देश का युवाँ आगे बढ़कर आए एक लक्ष के लिए एक जूट होकर पूरी युवाँ पीड़ी जूट गई आज यही मनोभाव आपके भीतर भी अपेक्षित है हम सबको इस भाव में जीना होगा इस संकल्पर साथ जुड़ना होगा उस समय देश के लोग खास करके देश के युवाँ स्वराज्ज के लिए लड़े थे आज आपको सुराज्ज के लड़े लिए जी जान से जुटना है उस समय लोग देश की आजादी के लिए मरने मिटने को तयार थे आज आपको देश के लिए जीने का भाव लेकर आगे चलना है 25 साल बार जब भारत आजादी के सो वर्थ पूरे होंगे तब हमारी पूलिस सेवा कैसी होगी तितनी ससत्त होगी वो आपके आज के कारियों पर भी निर्भर करेगी आपको वो बुनियाद बनानी है जिस पर 2047 के भव्या अनुसासित भारत के इमारत का निर्माण होगा समय ने इस संकल्प की सिद्धी के लिए आप जैसे युवाओं को चुना है और मैं इसे आप सभी का बहुत बड़ा सवभाग्य मानता हूँ आप एक ऐसे समय पर करियर शुरू कर रहे हैं जब भारत हर क्षेत्र हर सर पर ट्रांस्परमेशन के दौर से गुजर रहा है आपके केरियर के आने वाले 25 साल भारत के विकास के भी सबसे एहम 25 साल होने वाले है इसलिए आपकी तैयारी आपकी मनोदसा इसी बड़े लक्ष के अनुकुल होनी चाहिए आने वाले 25 साल आप देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग पदों पर काम करेंगे अलग-अलग रोल निभाएंगे आप सभी पर एक आधुनिक प्रभावी और संबेदंसिल पुलिस सेवा के निर्मार की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और इसलिए आपका हमेशा यह याद रखना है कि आप 25 साल के एक विशेश मिशन पर हैं और भारत ने इसके लिए खास तोर पर आपको चुना है